आधुनिक काल से पहले साहित्य में केवल पद्य का पद्य साहित्य ही लिखा जाता था, लेकिन आधुनिक काल में गद्य का आविष्कार हुआ और कहानी जो है वो गद्य साहित्य की एक सशक्त विधा है। आज कहानी के पाठक अन्य सभी विधाओं की तुलना में सर्वाधिक हैं। इसलिए हम देख सकते हैं कि पत्र पत्रिकाओं में कहानियों की मांग सर्वाधिक है। कोई भी पत्र पत्रिका होती है, उसमें छोटी या बड़ी कहानी ज़रूर दी जाती है। आप लोगों ने भी देखा होगा, आपके आसपास जो पत्र आता होगा, समाचार पत्र, उसकी कोई छोटी पत्रिका होती है, उसमें भी कहानी आती होगी। देखिए, देखा करो, समाचार पत्र पढ़ा करो, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये कि कहानी आखिर है क्या, किसे कहते हैं कहानी। कहानी गद्य की वह विधा है जिसकी कथावस्तु संक्षिप्त होती है। कथात्मक रूप से यानी कथा के रूप में उसमें किसी एक घटना, एक संवेदना या अनुभूति को इस प्रकार प्रस्तुत किया जाता है कि वह अपना समग्र प्रभाव छोड़ती है। समझ आ गया? कहानी जो है गद्य की वह विधा है जिसकी कथावस्तु संक्षिप्त होती है और इसमें किसी एक घटना, एक अनुभूति या एक संवेदना का वर्णन किया जाता है और उसको ऐसे प्रस्तुत किया जाता है कि वह अपना समग्र प्रभाव पाठकों पर छोड़ती है। हिंदी कहानी की जो विधा है वो बहुत प्राचीन है। वैसे तो हम अपने वेदों में, उपनिषदों में, जो हमारे अरण्य ग्रंथ हैं, वैदिक साहित्य में, संस्कृत में हमने कहानियाँ हमेशा ही पढ़ी हैं, लेकिन उन कहानियों में उपदेशात्मकता अधिक है। जैसे कि हम कहानी पढ़ते हैं, जैसे रामायण है, रामायण में भी कहानी ही है भगवान राम के जीवन की, महाभारत भी एक कहानी ही है, लेकिन इन सब में उपदेशात्मकता अधिक है, जो पाठ दर्शकों, पाठकों को उपदेश देने के लिए लिखी गई हैं। लेकिन जो आधुनिक कहानी है उसका रूप बिल्कुल अलग है। और आधुनिक कहानी का आरंभ जो है, पहली बात है कि जो आधुनिक कहानी है इस पर बंगला साहित्य और अंग्रेजी साहित्य का प्रभाव सबसे ज़्यादा है। आधुनिक कहानी का जो विकास हुआ है वो बीसवीं शताब्दी में इसका आरंभ हुआ है, आधुनिक कहानी जो लिखी गई है इसका। लेकिन पहली कहानी कौन सी है इसके लिए भी विद्वानों में बहुत ज़्यादा मतभेद हैं। कुछ विद्वान जो हैं उनका कहना है कि मुंशी इंशा अल्लाह खां की कहानी रानी केतकी की कहानी ये पहली कहानी है। लेकिन कुछ विद्वान शिव प्रसाद सितारे हिंद जी की राजा भोज का सपना को पहली कहानी मानते हैं। कुछ किशोरीलाल गोस्वामी जी की इंदुमती को पहली कहानी मानते हैं। कुछ बंग महिला की दुलाई वाली कहानी को पहली कहानी मानते हैं। कुछ आचार
मैम आपने कल क्या करवाया था?
क्या हो गया बेटा?
मैम कल सुबह वाली क्लास तो हमने ज्वाइन की नहीं थी फिर शाम को आपने क्लास ही नहीं ली तो कल वाला काम रह गया मैम।
कल मैंने परिस्थितियाँ करवाई थी बेटा आधुनिक काल की, वो मैं तुम्हें बाद में करा दूँगी, ठीक है?
Okay ma'am.
हाँ मुझे ध्यान है कि मैंने कल तुम लोग की क्लास नहीं करवाई थी, लेकिन मैं ये चाह रही थी कि जो अभी तुम्हारा करंट में चल रहा है वो एक साथ चलता रहे, ठीक है?
Okay ma'am.
आज मैंने कहानी करवाई है दस बजे वाली क्लास में, तो इसलिए अभी तुम्हें कहानी ही करा रही हूँ, ठीक है? किसी दिन अगर छुट्टी होगी या तो उस दिन क्लास लेके, या फिर जिस दिन सुबह वाली क्लास नहीं होगी उस दिन तुम्हारी क्लास लेके तुम्हें परिस्थितियाँ मैं करा दूँगी, ठीक है?
Okay ma'am.
ऐसा कुछ नहीं है कि दस बजे वाले बच्चों को कुछ अलग करवाया जाएगा और तुम्हें कुछ अलग करवाया जाएगा। अगर कुछ छूट गया है तो वो आगे पीछे दोनों का कवर हो जाएगा, ठीक है? चलो अभी अपने Topic पे आते हैं।
Yes ma'am.
और कुछ विद्वान माधव, हाँ बेटे,
मैम ये जो आप अभी करा रहे हो कहानी आपने ग्रुप में भेजी हुई है क्या पिक?
हाँ जी बेटा, आपने देखा नहीं है
मैम मैसेज नहीं आया।
बेटा? मैंने सुबह भेजी थी, अभी तो नहीं भेजी है। सुबह वाले मैसेज में भेजी हुई मैंने, एक बार दोबारा भेजूँ, एक बार चेक कर लो बेटा,
मैम मैं एक बार हाँ मैम एक मिनट।
चेक कर लो, खोल लो इसको। जिन बच्चों ने नहीं खोली है खोल सकते हो, तुम्हारे ग्रुप में आई हुई है। और अभी अभी मैंने तुम्हारे ग्रुप में एक मैसेज भी डाला है तुम लोगों के सब्जेक्ट से रिलेटेड, कि अपने सब्जेक्ट चेक कर लेना उसको खोल के कि तुम्हारे जो सब्जेक्ट उस लिस्ट में दिए हुए हैं वो सही है या नहीं है। अगर किसी बच्चे का कुछ गलत है तो वो मिस्टर निखिल से जाकर संपर्क कर सकता है, ठीक है?
Yes ma'am देख लिया हमने।
ओके, तो अभी अपने टॉपिक पे आते हैं। कुछ कहानियाँ हैं जिनको विद्वान पहली कहानी मानते हैं। जो इंदुमती है इसको हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी मानते हैं रामचंद्र शुक्ल। इसका प्रकाशन 1900 में सरस्वती पत्रिका में हुआ था। क्योंकि कहानी की, एक सेकंड बेटा, देवेश बेटा प्लीज करो। कहानी की जो विकास परंपरा आरंभ हुई थी बीसवीं शताब्दी में, वो सरस्वती पत्रिका से ही आरंभ हुई थी, क्योंकि 19 सन 1900 में सरस्वती पत्रिका का आरंभ हो गया था। सरस्वती पत्रिका में ही कहानियाँ छपनी शुरू हुई थी। तो सरस्वती पत्रिका के प्रकाशन के साथ ही हिंदी कहानी के विकास की यात्रा आरंभ होती है। और रामचंद्र शुक्ल जिस इंदुमती कहानी को हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी मानते हैं, मौलिक का मतलब होता है कि अपनी उद्भावनाएँ, यानी अपनी स्वयं की रचना, ना कि किसी की देखी हुई उतारी हुई, ठीक है। इसका प्रकाशन 1900 में हुआ था सरस्वती पत्रिका में। लेकिन शिवदान सिंह चौहान के अनुसार ये कहानी शेक्सपियर के टेम्पेस्ट का अनुवाद है, यानी कि ये किशोरीलाल गोस्वामी जी की मौलिक रचना नहीं है। उन्होंने शेक्सपियर के जो ग्रंथ था टेम्पेस्ट, उसका अनुवाद किया था। अनुवाद होता है एक भाषा से दूसरी भाषा में एज it is उतारना, ठीक है।
अतः इसको मौलिक रचना नहीं कह सकते। फिर सरस्वती पत्रिका में ही 1903 में रामचंद्र शुक्ल की कहानी 11 वर्ष का समय प्रकाशित हुई। कुछ विद्वान इसको भी पहली कहानी मानते हैं, लेकिन 1907 में बंग महिला की दुलाई वाली कहानी भी छपी। लेकिन जो नवीन अनुसंधान हुए हैं, क्योंकि हिंदी साहित्य के नित नए अनुसंधान तो चल ही रहे हैं, तो जो नवीन अनुसंधान हुए हैं उनके आधार पर ये सिद्ध हुआ है कि 1901 में एक टोकरी भर मिट्टी कहानी का प्रकाशन छत्तीसगढ़ मित्र नामक पत्रिका में हो चुका था, जिसके लेखक माधव राय स्प्रे हैं। अतः हिंदी के जो आधुनिक अत्यधिक आलोचक हैं, अधिकतर आलोचक जो हैं, वो एक टोकरी भर मिट्टी कहानी को ही हिंदी की सर्वप्रथम मौलिक कहानी कहते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया बेटा? ओके, अभी आगे चलते हैं। हिंदी कहानी के विकास का अध्ययन करने के लिए अब हम कथा सम्राट प्रेमचंद को यदि केंद्र बिंदु मान ले तो हम कहानी के विकास को चार भागों में बांट सकते हैं। जो आ, कथा सम्राट है प्रेमचंद, इनको उपन्यास सम्राट की उपाधि भी प्राप्त है और कथा सम्राट की भी उपाधि प्राप्त है। विद्वानों ने इनको केंद्र बिंदु मानकर कहानी के विकास की परंपरा को चार भागों में बांटा है। पहला प्रेमचंद पूर्व हिंदी कहानी, दूसरा प्रेमचंद युगीन हिंदी कहानी, प्रेमचंदोत्तर हिंदी कहानी और स्वातंत्र्योत्तर हिंदी कहानी। प्रेमचंद पूर्व हिंदी कहानी में वो कहानियाँ आती हैं जिनमें प्रेमचंद ने रचना करनी शुरू नहीं करी थी, जिनमें प्रेमचंद की कहानियाँ नहीं हैं। और प्रेमचंद के युग की कहानी वो है जिसमें जिस काल में प्रेमचंद जी ने भी कहानियाँ लिखी और बाकी विद्वानों ने भी लिखी, लेकिन ये होता है ना कि किसी काल में केवल एक ही लेखक का बोलबाला होता है, लोग उसकी कहानियों को ज़्यादा पसंद करते हैं और वैसी ही कहानियाँ बाकी लेखक भी उनकी देखा देखी लिखना शुरू करते हैं। इसलिए प्रेमचंद के युग को प्रेमचंद युग कहा गया, बाकी किसी अन्य लेखक का नाम इसको नहीं दिया गया। फिर आता है प्रेमचंदोत्तर, यानी प्रेमचंद के बाद की हिंदी कहानी कि उसमें किस तरह की कहानियाँ लिखी गई, प्रेमचंद के टाइम पे प्रेमचंद जैसी लिखते थे वैसी ही लिखी गई और उसके बाद कैसी लिखी गई। फिर आता है स्वातंत्र्योत्तर युग, यानी कि स्वतंत्रता के बाद का युग, क्योंकि स्वतंत्रता से पहले तो हमारा देश गुलाम था। अंग्रेजों ने हम पर जैसे शासन नीति नियम लगा रखे थे, लोगों को वैसे ही जीवन यापन करना पड़ता पड़ता था। लोगों के स्वप्न भी थे बहुत सारे कि आज़ाद होने के बाद हम किस तरह से रहेंगे, लेकिन आज़ादी के बाद परिस्थितियाँ कुछ भिन्न थी। एक तो हमारा देश बहुत ज़्यादा, हमारे देश की अर्थव्यवस्था बहुत ज़्यादा ढीली ढाली हो चुकी थी, देश हमारा बहुत गरीब हो चुका था। आज़ादी के बाद भूख, गरीबी, बेरोजगारी, अशिक्षा, ये समस्याएँ हमारे सामने खड़ी हो गई थी। तो आज़ादी के बाद की जो कहानियाँ हैं वो स्वतंत्रोत्तर युग में रखी गई हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रेमचंद पूर्व हिंदी कहानी की। प्रेमचंद पूर्व हिंदी कहानी जो है ये 1900 से जब कहानी की विकास यात्रा आरंभ होती है तब से है, 1900 से 1916 तक।
इस काल में हिंदी कहानी अपना स्वरूप ग्रहण कर रही थी, यानी कि एक बच्चा जब चलना सीखता है, उठना बैठना सीखता है, वो यानी कि इसका नया नया जन्म अभी हुआ था, ये अपने असली स्वरूप को ग्रहण कर रही थी, अपने विकास की तरफ बढ़ रही थी। इसकी शिल्प विधि का विकास हो रहा था और नए नए विषयों पर कहानियाँ लिखी जा रही थी। हिंदी की प्रथम कहानी के अंतर्गत हमने जिन कहानियों का उल्लेख किया है, उनके अलावा माधव प्रसाद मिश्र की मन की चंचलता, लाला भगवान दीन की प्लेग की चुड़ैल, वृंदावन लाल वर्मा की राखी बंद भाई और नकली किला, विश्वम्भर नाथ शर्मा कौशिक की रक्षाबंधन और ज्वालादत्त शर्मा की मिलन, ये इस काल की प्रमुख कहानियाँ हैं। कौन से काल की? प्रेमचंद पूर्व हिंदी कहानी की, ठीक है। सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित कहानियों ने हिंदी कहानी को एक नई दिशा प्रदान की थी और हिंदी कहानी अपने विकास के पथ पर अग्रसर हो रही थी। और ये जो सभी कहानियाँ बताई गई हैं, अभी मैंने जिनके नाम लिया है, ये सभी कहानियाँ सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। लेकिन 1909 में सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन हुआ था 1900 में, और जो मुख्य मुख्य कहानियाँ हैं उस टाइम की वो सरस्वती पत्रिका में ही प्रकाशित हुई थी। और जैसे मैंने तुम लोग को पहले भी बताया है कि हिंदी कहानी की विकास परंपरा का आरंभ सरस्वती पत्रिका से ही हुआ था। लेकिन 1909 में काशी से इंदु नामक पत्रिका का प्रकाशन भी प्रारंभ हुआ, जिसमें जयशंकर प्रसाद की कहानियाँ प्रकाशित होने लगी थी। बाद में इन कहानियों का संग्रह छाया नाम से 1912 में प्रकाशित हुआ था। जयशंकर प्रसाद जी की पहली कहानी ग्राम 1911 में प्रकाशित हुई थी। राधिका रमन प्रसाद की कहानी कानों में कंगना भी इंदु पत्रिका में ही 1913 में प्रकाशित हुई थी। उसके बाद 1918 में काशी से ही हिंदी गल्पमाला नामक पत्रिका का प्रारंभ हुआ था, जिसमें प्रसाद जी की कहानियों के अलावा गंगा प्रसाद श्रीवास्तव जी की कहानियाँ भी छपने लगी थी और प्रेमचंद जी की भी कुछ कहानियाँ सरस्वती में इस टाइम तक छपनी शुरू हो गई थी। लेकिन चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी को इस काल के सर्वश्रेष्ठ कहानीकार कहा जा सकता है। उन्होंने केवल तीन कहानियाँ लिखी हैं। पहली उसने कहा था, दूसरी सुखमय जीवन और तीसरी बुद्धू का कांटा। इन कहानियों में से उसने कहा था का प्रकाशन 1915 में सरस्वती पत्रिका में ही हुआ था और कथ्य और शिल्प दोनों ही दृष्टियों से ये कहानी अपने युग की सर्वश्रेष्ठ कहानी मानी जा सकती है। कहानी का मूल विषय है आदर्श प्रेम, जो त्याग और बलिदान के लिए प्रेरित करता है। इस दृष्टि से ये सशक्त और प्रभावपूर्ण कहानी मानी गई है। हिंदी कथा यात्रा के इस प्रथम चरण में कहानी अभी बाल्यावस्था में ही थी, यानी कि जैसे मैंने अभी बताया कि विकास की तरफ अग्रसर थी, विकास नहीं हो रहा था, केवल बाल्यावस्था में ही थी। प्रेमचंद के आगमन से पहले हिंदी कहानी का कोई सशक्त रूप नहीं उभरा था, लेकिन गुलेरी जी की कहानी और प्रसाद जी की कहानियाँ को हम अपवाद के रूप में ले सकते हैं, यानी कि इनकी कहानियाँ बहुत अच्छी कही जा सकती हैं। जैसे कि गुलेरी जी की अभी मैंने बताया, उसने कहा था प्रेमचंद पूर्व युग की सर्वश्रेष्ठ कहानी का दर्जा इसको प्राप्त है और गुलेरी जी को सर्वश्रेष्ठ कहानीकार का दर्जा प्राप्त है।
उसने कहा था, कहानी को हिंदी कहानी के विकास के प्रथम सोपान की महत्वपूर्ण उपलब्धि हम कह सकते हैं। उसके बाद आता है प्रेमचंद युग। प्रेमचंद के युग में प्रेमचंद की कहानी कला के बारे में हम बात करेंगे।